और अब हम आपको लेकर जा रहे हैं Dharmarajika Stupa में। ये बुद्धा का मेन टेम्पल था जिनका नाम सिद्धार्थ था। ये अशोक हिंदू किंग ने बनवाया था जब उन्होंने बुद्धिज्म को फॉलो करना स्टार्ट किया। उन्होंने एशिया में चौरासी हज़ार स्टूपा बनवाए थे जिनमें उन्होंने बुद्धा की एशेस को स्टूपा में रखा। Pakistan में ऐसे दो स्टूपा देखने को मिलते हैं, एक टैक्सिला में है और दूसरा तख्त भाई में है। और बुद्धा का दान भी मिला जो कि टैक्सिला म्यूजियम में रखा गया है। और जिस सुनहरी डिब्बी में बुद्धा का दान रखा गया है वो आप हमारे लास्ट व्लॉग में देख सकते हैं।
इनसे नहीं मुझे लगता, वो जो बड़े बड़े होते हैं ना, जो भोंकते हैं उनसे, माल्टे के आम के नहीं है।
हाँ हाँ ओ सॉरी, मैं अपनी तरफ से ना माल्टे की बोल रही हूँ, लेकिन वो आम आम नहीं
वही मैं इतने सोचा, मैं माल्टों को दरख्त ये क्या कह रहे हैं
नहीं नहीं नहीं, नहीं वो मैं ना बोलती जा रही थी यही
क्या।
ये आम की आम बोलती जा रही थी, कह रहा माल्टा।
हाँ हाँ, अच्छा बनाया, शुक्र है कि अच्छा बनाया।
अच्छा रास्ता काफी अच्छा है देख, है ना। और ये पकड़ी जरा पकड़ी।
ये दरख्त कितना अच्छा लग रहा है।
वाह कितना खूबसूरत है
ये पेंडों ने पहली बार ऐसा दरख्त देखा है, हम पेंडे।
मौसम। ये देखो, ये भी कितनी अच्छी जगह बनी हुई है, ये जहाँ पर दरख्त हैं इतने सारे, है ना।
हाँ,
ये यार मुझे तो ये रास्ता बहुत अच्छा लग रहा है, मैं तो ऐसे भाग रही हूँ। ला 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 ला
ये अपनी वीडियो बनवाती रहती है, मेरी नहीं बनाती।
ला ला ला। तू ऐसे बनाता ही नहीं, तू तो पता नहीं क्या तेरे पापा को लग रहा था।
ਆਹੋ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਬੁੱਸੇ ਬਾਬੇ, ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਸਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ। हाँ, देख रहा हूँ।
मतलब गंदा पानी है।
नहीं, साफ है लेकिन पीने वाला नहीं है।
हाँ ये इतना ग्रीन क्यों है?
पी उली है ना वो नीचे फंगस।
ये फंगस लगी हुई है।
हाँ,
ओ मौसम
चलें चलें चलें।
ला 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 ला।
इधर देखिए, मैं अपने पैरों को।
यो
आज का दिन मुझे लगता है वैल्यू करता है कितनी मौसम, बहुत मेहनत की है। और ये दरख्त कितने प्यारे हैं।
ये औरत से सीढ़ियां नहीं चढ़ी जा रही और मैं देखिए कैसे चढ़ता जा रहा हूँ बार बार।
ओहो, चढ़ी नहीं जा रही तो तुम चढ़ा रहे हो मुझे फिर।
नहीं,
लेकिन ये है कि बहुत खूबसूरत व्यू है।
ओ my God, stupa दूर से ही देखने में छोटा लगता है,
बड़ा बहुत।
आ जाए और नजर आया सामने, सारी सिविलाइजेशन है। स्टूपा है ना, और ये स्टूपे के गिर्द मुझे लगता है ये घर होंगे।
हाँ वो देखो, वो लिखा हुआ है मोनेस्ट्री लिखा हुआ है, और क्या नॉर्दर्न एवेन्यू लिखा हुआ है।
ये देख
हम आपको अपनी शक्ल कम दिखाएंगे और यहाँ की सिविलाइजेशन ज़्यादा दिखाएंगे। यार वो देखो मतलब अंदर भी वो बना हुआ है एक, वो वो जो हम लोगों ने उसके अंदर है।
क्या, हाँ हाँ हाँ।
अच्छा एक स्टूपा ये है।
अच्छा वैसे स्टूपे का मैंने जहाँ तक पढ़ा है ना, उसमें मैंने ये पढ़ा कि इसके अंदर जो जिनकी डेथ हुई होती है उनकी राख एशेज होती हैं, हाँ, बुद्धा जिन्हें कहते हैं उनकी।
हाँ हाँ बोल। हाँ स्टूपे के अंदर। हाँ हाँ अच्छा। और ये देखो कितना अच्छा लग रहा ना,
ये ये भी ये वो सिस्टम बना, ड्रेन सिस्टम मुझे लगता है बना हुआ है।
ड्रेनेज सिस्टम। हम्म शायद। और मौसम कहाँ है? मौसम का शेडो।
वो शेडो ये अगली साइड पे तो देखें फूल,
ओके। और ये हाँ हाँ वही तो कह रही कितने प्यारे फूल हैं यार।
ये भी कुछ बना हुआ है। आंधी अब रिकॉर्डिंग कर करके थक गई हैं, वीडियो बना बना के थक गई हैं, तो अब उन्होंने मुझे कहा है कि moazzam प्लीज़ मेरी हेल्प कर दो।
यहाँ पर मुख्तलिफ मुल्कों से बुद्धिस्ट लोग आते हैं और अपने फेथ के मुताबिक स्टूपा के अराउंड पाँच या सात चक्कर लगाते हैं। स्टूपा के गिर्द चौवन रूम्स हैं और इन पचास रूम्स में बुद्धिस्ट इबादत करते हैं।
इसके अलावा आपको यहाँ पर पचहत्तर छोटे स्टूपा भी देखने को मिलेंगे जिन्हें मंथ स्टूपा कहा जाता है, जिसमें छोटे बुद्धा की जब डेथ हो जाया करती थी तो उनको बड़े स्टूपा बुद्धा के पास दफना दिया जाता था। ये स्टैच्यू बुद्धा का है जिसे ब्रिटिशर ने डिस्कवर किया और इसके ऊपर वाला हिस्सा वो बर्तानिया ले गए। ये स्टैच्यू बीस फुट ऊंचा था जो कि टेक्सला सिविलाइजेशन का सबसे बड़ा स्टैच्यू था। और ये टेक्सला सिविलाइजेशन का कोर्ट है जहां पर मुख्तलिफ अदालती काम किए जाते थे। ये एक मोनेस्ट्री थी जिसमें सत्ताईस रूम्स थे और इसके सेंटर में स्विमिंग पूल था। रात को मॉन्क्स कमरों में बैठकर इबादत किया करते थे और सुबह उठकर पानी में खड़े होकर मेडिटेशन किया करते थे। इसके अंदर भी एक स्टैच्यू है जिसको हीलिंग बुद्धा कहा जाता है।
इस हीलिंग बुद्धा के ऊपर एक सुराख जिसके बारे में ये माना जाता है।
जिसमें उंगली डालकर जो विश की जाती है वो विश पूरी हो जाती है। और ये है वाटर टैंक जिसमें पानी को स्टोर किया जाता था और पीने का पानी भी इस्तेमाल किया जाता था। और ये है मटके जिनमें सिंदूर डाला जाता था जो उस वक्त के लोग अपने माथे पर लगाया करते।
जो जो बड़े मॉन्क्स होते हैं उनके ये बड़े रूम बनाए थे, लेकिन आम स्टूडेंट अगर बताओ उनके लिए बैक साइड में थोड़े छोटे थे ना।
और ये इस सिविलाइजेशन का धोबी घाट है। इस वीडियो में जो हमने देखा वो इस सिविलाइजेशन का बीस परसेंट है, जबकि अस्सी परसेंट अभी भी दफन है। और भी काफ़ी छोटे छोटे रूम्स आपको इर्द गिर्द नज़र आएंगे।
गवर्नमेंट को चाहिए कि इसकी तरफ तवज्जो दें ताकि आने वाली नस्लें अपनी हिस्ट्री के बारे में जानें, क्योंकि हुकूमत की तरफ से इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई और मुकामी लोगों का कहना है कि अभी भी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा पुरानी चीज़ें मिलती रहती हैं।
ये हम ऊपर से भी उतर के आए हैं और वो सामने बिल्कुल एक दीवार है और वहाँ पे जो है आ, सड़क है, वहाँ से हम पैदल चल के आए और ये सारा रास्ता है।
और ये सारा रास्ता
तो ये वैसे शुक्र है, काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे अक्लमंदी ज़रा की है कि रास्ता जो है वो दिया हुआ है आने का, बहुत खूबसूरत है।
रास्ता था बना लेकिन बहुत खूबसूरत है और यहाँ पर भी और अगर गवर्नमेंट थोड़ा काम करे तो हमें और बहुत कुछ देखने को मिल सकता है ना।
सही बात है।
अच्छा, एक और चीज़ बड़ी अच्छी लगी, जैसे मतलब देखो यहाँ पर भी बेंच है, वो मैंने भी देखा है कि के लिए, हाँ ये चीज़, हाँ ये बहुत अच्छी।
हाँ, लोगों के लिए जगह जगह बेंच लगाए हुए हैं जो बुजुर्ग हैं,
बुजुर्ग हैं क्यों दूसरे लोग नहीं।
यानी कि जिन्हें गोडों गिट्टो गोडों का मसला है।
सो गाइज, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।